नमस्कार दोस्तों, मैं VIVEK MAHESHWARI आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब के चैनल पर। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम RPSC के इंटरव्यू की प्रोसेस देख रहे थे, जिसमें मैंने पहले आपको बताया था जो भी नए जने हैं वो RPSC में जाएंगे तो कैसे उनका इंटरव्यू होगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि जब मैं पहली बार RPSC गया RAS 2013 में इंटरव्यू देने, तो मेरे साथ क्या हुआ था, कैसे मेरे से प्रश्न पूछे गए थे और उनका मैंने किस तरीके से जवाब दिया था, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। उसके पहले हम लोगों को जानना पड़ेगा पांच बड़ी चीज़ों के बारे में। आठ जो आपके जुलाई से इंटरव्यू शुरू हो रहे हैं SI के, और सितंबर अक्टूबर में RAS के शुरू होंगे, उसमें क्या-क्या चीज़ें आएगी और क्या-क्या चीज़ें आपको आनी चाहिए उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पर पांच बड़ी चीज़ें निकाली, ये तो आपको आनी ही चाहिए। राजस्थान आर्ट एंड कल्चर, देखो राजस्थान आर्ट एंड कल्चर का बहुत बड़ा वेटेज रहेगा आपके इंटरव्यू में, क्योंकि अधिकतर प्रश्न वहां से पूछे जाते हैं। ठीक है, तो राजस्थान आर्ट एंड कल्चर को आप छोड़ के नहीं जा सकते हो, ये तो आपको आना ही चाहिए। ठीक है, राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर बहुत बड़ा है, अगर आपको इसकी तैयारी करनी है तो जिला दर्शन वाली बुक लिया हो अपनी, ठीक है, तो उसमें तैयारी हो जाएगी। बाकी मैं अभी आपको वीडियो उपलब्ध करवा दूंगा राजस्थान आर्ट एंड कल्चर के पूरे के पूरे, तो आप वो भी देख सकते हैं। ज्योग्राफी मैंने डाल दी है। डिस्ट्रिक्ट के बारे में, अपने जिले के बारे में आपको बेहतरीन जानकारी होनी चाहिए। बेहतरीन मतलब आपके जिले में क्या समस्याएं हैं, आगे आपके जिले में कैसे ग्रोथ हो सकती है, आपके जिले की पार्षद कौन है, कितने आपके ये लगते हैं, आपके वार्ड कितने हैं, मतलब एवरीथिंग अबाउट your district. मतलब एक्चुअली क्या है कि डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको जानकारी अधिकतर आपके इंटरव्यू में काम में आएगी। अगर आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानकारी नहीं होगी तो आप पछताओगे बहुत वहां पर, ठीक है, क्योंकि वहां से प्रश्न उठना करीब करीब तय रहता है। करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इससे प्रश्न आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते, बट लेकिन जैसे चाइना वाला विवाद है आपका, और आपका इसके अलावा जो नेपाल वाला विवाद चल रहा है, अमेरिका और इंडिया वाला जो चलता है आपस में कि अमेरिका इंडिया आपस में जुड़ के कैसे चीन को पटकनी दें, और चीन और अमेरिका ट्रेड वॉर से लेकर जो भी करंट अफेयर्स के मुद्दे राजस्थान में कोविड से कैसे निपटे, जैसे भीलवाड़ा वाले हैं तो भीलवाड़ा मॉडल शुरू में सक्सेस हुआ था, उसका वीडियो मैंने बना रखा है, आप वीडियो देख सकते हैं भीलवाड़ा मॉडल के बारे में, तो आप लोगों को ईजी लगेगा। उसके अलावा अभी फिलहाल जो करंट अफेयर्स में इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपके अखबार है, ठीक है। अखबार को आप बिल्कुल एकदम दो घंटे देकर अच्छे से अपने दिमाग में फिट कर लें, क्योंकि अखबार से ही अधिकतर प्रश्न पूछे जाते हैं और जाएंगे आपके वहां पर भी एग्जाम में, ठीक है। और आपको एक बात बता दूं, अगर आप कोई से भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या कोई सी भी जाति से, धर्म से, या किसी से भी बिलोंग करते हैं, अपने धर्म जाति के प्रति कट्टरता वहां पर नहीं होनी चाहिए। आपके संविधान के अनुसार आपको काम करना है वहां पर। जो भी आपके मन में चल रहा है, ऐसा नहीं कि वहां जाके बोल दें आप। संविधान क्या कहता है उस बारे में आपको वही रखना है, सारी की सारी चीजें वहां पर इंटरव्यू बोर्ड के सामने, ठीक है। पॉलिटी, पॉलिटी एक बहुत बड़ा मुद्दा है और पॉलिटी से प्रश्न आना भी करीब करीब तय रहते हैं, जिसमें इंडियन और राजस्थान दोनों ही आपके कवर हो जाती है। जैसे आपके मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हैं जो वित्त मंत्री भी हैं या नहीं हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपके बजट से क्वेश्चन कुछ पूछ लिए जाएंगे, पंचायती राज व्यवस्था से कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। इसके अलावा अभी हाल ही में जो ये चुनाव वाले मुद्दे हैं, जैसे बिहार वाला चुनाव का मुद्दा है या एमपी में जो सरकार गिर के वापस नहीं बनी है वो वाला मुद्दा है, इसके बारे में आपके प्रश्न हो सकते हैं। हॉबी, हॉबी देखो एक बहुत बड़ा मुद्दा है। हॉबी अगर आप लिखते हैं वहां पर, मैंने आपको बताया था फॉर्म में कि फॉर्म में कहीं हॉबी का उल्लेख नहीं होता। अगर आप लिख के भेजते हैं और आपकी किस्मत हुई कि वहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाए और आपको अच्छे से आपकी हॉबी प्रिपेयर है, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप जबरदस्ती एक हॉबी बना के लिखते हैं तो आपको दिक्कत शुरू हो जाएगी। जैसे कुछ लोग आजकल योगा को हॉबी लिख रहे हैं, भैया योगा आप लिख तो रहे हो लेकिन एक बहुत बड़ा सेगमेंट है योगा, आपको ऐसा लगता है कि बहुत छोटा है, योगा बहुत बड़ा है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कोई ऐसे आसन के बारे में जो आपको नहीं आएगा तो फिर आप हॉबी कैसे हो सकती है आपकी? क्यों? क्योंकि वहां पर एक्सपर्ट हो सकते हैं जो ये सारे काम करते हैं। तो हॉबी ऐसी चुनो जो कि आप वास्तव में करते हो और वास्तव में उसको अपने जीवन में उतारते हो। जैसे क्रिकेट, क्रिकेट आपको देखना पसंद है कि खेलना पसंद है, ये दोनों में भी बहुत बड़ा अंतर है। अगर आपको देखना पसंद है तो आपको हर चीज के बारे में जानकारी होनी चाहिए, और अगर आपको खेलना पसंद है उसको तो खेलने में जितनी जानकारी चाहिए उतनी ही आपको होनी चाहिए। फिर आप ऐसा नहीं बोल सकते वहां पर सर ये तो मुझे नहीं पता, ये कौन सा वर्ल्ड कप जीता था इंडिया, सर सॉरी सर। अब आप अगर हॉबी लिख रहे हो वहां पर तो आपको जानकारी होनी चाहिए, और नहीं लिख रहे हो तो बहुत ही बढ़िया बात है, आप लोगों को जैसा भी अच्छा लगे वैसा आप इसमें कर सकते हो। तो ये पांच जो चीजें फैक्टर दिए हैं मैंने आपको, ये पांच बहुत बड़ी चीजें आपके इंटरव्यू में बहुत ज्यादा काम में आएगी। अब शुरुआत करते हैं मेरे इंटरव्यू की। मेरा इंटरव्यू हुआ था 5 सितंबर 2016 को, आज के ठीक 4 साल पहले इंटरव्यू लिया गया था, 22 मिनट इंटरव्यू चला था और मुझे 100 में से 66 मार्क्स दिए गए थे RAS 2013 में। RAS 2016 के इंटरव्यू में मुझे 100 में से 70 मार्क्स मिले थे। इस समय बोर्ड में चेयरमैन थे श्याम सुंदर जी शर्मा का बोर्ड था और एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे और एक रिटायर्ड प्रोफेसर थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आपने टेंथ ट्वेल्थ तथा ग्रेजुएशन कहाँ से की? पहला ही उनका ये प्रश्न होता है कि आपने टेंथ ट्वेल्थ तथा ग्रेजुएशन कहाँ से की। इसका कारण क्या होता है कि क्रॉस वेरीफाई करना कि बंदा वही है जो इंटरव्यू देने आया है जिसका यह फॉर्म हमारे पास में आया है। ठीक है, टेंथ मैंने अजमेर से करी थी और ट्वेल्थ भीलवाड़ा से करी थी। तो इसका क्या कारण था, तो मैंने बताया सर फादर गवर्नमेंट सर्वेंट है और गवर्नमेंट सर्वेंट्स के साथ ट्रांसफर होते रहते हैं। तो वो हंसने लग गए और हंसने के साथ ही वो माहौल कैसा हो गया, शांत हो गया एकदम। क्यों? क्योंकि उनकी हंसी और मेरा एकदम सहज होना वहां पर दोनों चीजें एक साथ हो गई। उन्होंने पूछा हाँ यार ये तो बहुत बड़ी दिक्कत है, ट्रांसफर वाली बहुत बड़ी दिक्कत है। तो मैं वहां पर बहुत सहज महसूस करने लगा। पांच में से चार लोगों ने ब्लू शर्ट पहनी थी। तो अगला प्रश्न यही था कि ब्लू शर्ट ही क्यों पहनी है, ब्लू शर्ट ही क्यों पहनी है। मैंने आपको बताया था पिछली बार, अगर आप ब्लू शर्ट पहन के जाते हैं, मेरा मान लीजिए पांचवा नंबर था तो चार लोगों ने ब्लू शर्ट पहन रखी थी, तो आपको उस तरीके से भी जाना पड़ेगा कि आप से वहां पर यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि ब्लू शर्ट ही क्यों पहनी है, क्यों पहनी है भाई ब्लू शर्ट। ब्लू शर्ट आप बहुत सारे कारण दे सकते हैं सर, एक तो अच्छे लगता है, कलर बहुत लाइट कलर है तो सूट करता है बॉडी के ऊपर। दूसरा चीज इसमें बॉडी आपका आपको शाइन मारती है बॉडी, ठीक है, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। और तीसरा एक प्रोफेशनल कलर है, ये एक प्रोफेशनल कलर है जो हर जगह पहना जा सकता है। अच्छा ये बताओ कि you are my blue eyes का क्या मतलब होता है। अब देखो ब्लू शर्ट से उन्होंने ब्लू आईज ले गए वहां पर। अब मेरी इंग्लिश थोड़ी सी वीक थी इस जगह, लेकिन you are my blue eyes का मतलब होता है आप मेरे आंख के तारे हैं, तो मैंने आंख का तारा बोला, ठीक है चलो काम चल गया वहां पर, लेकिन आपको ये आना चाहिए, ये यहां से इन्होंने लिंक करा है, तो ये बहुत बड़ी बात यहां पर हो जाती है। माणिक्यलाल वर्मा कौन थे? मैंने बताया टेंथ यहां से करी, ट्वेल्थ यहां से करी और ग्रेजुएशन कहां से करी? एमएलवी गवर्नमेंट कॉलेज से करी है। एमएलवी का पूरा नाम माणिक्यलाल वर्मा, तो वहीं से उन्होंने प्रश्न उठा लिया। आप अपने इंटरव्यू के खुद करता धरता हैं, ठीक है। अगर आप इंटरव्यू को मोड़ना चाहें तो भी आप मोड़ सकते हैं। जैसे एमएलवी से चालू हो गया और फिर भीलवाड़ा के प्रश्न आने लग गए। भीलवाड़ा किस किस के लिए प्रसिद्ध है, बताओ किस किस के लिए प्रसिद्ध है, तो मैंने बहुत सारी चीजें उसमें बताई और फिर उन्होंने अभ्रक को चुन लिया। एक अभ्रक जो है कि खनिज है कि धातु है, ठीक है। अब क्या है अभ्रक, खनिज है कि धातु है, अब आपको इसके जवाब देना पड़ेगा। चांदी निकलती है वहां पर, मैंने बताया सर रामपुरा आगूचा जो माइंस है वहां पर बिल्कुल चांदी निकलती है, सीसा जस्ता के साथ चांदी निकलती है, ठीक है। अभ्रक कहाँ कहाँ निकलती है वहां पर, फिर मैंने बताया कि अभ्रक की यहाँ पर अलग अलग पेटियां हैं, दांता, बुणास, फूलिया, जहाजपुर, ये पेटी है अभ्रक की जहां पर सबसे ज्यादा अभ्रक पाई जाती है, ठीक है। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ, आपको पता है, ये सब फैक्चुअल क्वेश्चन है, सारे के सारे फैक्चुअल क्वेश्चन है जिनको आपको बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको भी ये सारे क्वेश्चन आते हैं। जो जो क्वेश्चन पूछे मैं बता देता हूं आपको। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ, अगला प्रश्न था मेरे से, ठीक है। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ, ठीक है, ये पूछा गया। फिर पूछा गया सातवां चरण क्या था, इसमें से सातवां चरण जो था आपका वो क्या था, अजमेर को कौन से दिन राजस्थान से जोड़ा गया, सुनेल टप्पा और सिरोंज का नाम सुना है चरणों में कहीं, तो आपको इन सब का जवाब आना चाहिए। ये आपके राजस्थान के इतिहास का ही पार्ट है और आधुनिक राजस्थान का इतिहास का पार्ट है। ये सारे क्वेश्चन आपके उसमें से कवर हो जाएंगे, ठीक है। पंचायती राज क्या है? अब देखो पंचायती राज पे इंटरव्यू शुरू हो गया तो पूरा पंचायती राज से क्वेश्चन पूछे गए। पंचायती राज व्यवस्था क्या है, अभी पंचायती राज मंत्री कौन है, कितने स्तरीय व्यवस्था है, महिलाओं को कितना आरक्षण है, ठीक है। आप बोले तैंतीस परसेंट, आप बोले पचास परसेंट, बट जो फैक्ट है वो आपको आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी बोल दें इसमें, और नहीं आता तो सॉरी बोल दें, बिल्कुल इसमें डरने वाली कोई बात नहीं। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो बाकायदा आपको सॉरी बोल देना चाहिए कि सॉरी सर मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, या सॉरी सर मैं इसको रिकॉल नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है। ये दोनों चीजें आप वहां पर बोल सकते हैं। जिला प्रमुख को कौन चुनता है और अभी जिला प्रमुख कौन है, जिला प्रमुख भीलवाड़ा का जिला प्रमुख कौन है मेरे से पूछा गया। अब आप देखें कि आपके डिस्ट्रिक्ट के बारे में जैसा मैंने शुरू में बताया आपको संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानकारी बिना लिए हैं वहां पर चले जाएं। अगला, बिजोलिया का पठार। हमारे यहाँ पर बिजोलिया का पठार बहुत फेमस है, ठीक है, इसे ऊपर माल का पठार भी कहते हैं। अब उन्होंने पूछ लिया कि अरावली का भाग है, विंध्याचल का भाग है, तो ऐसे ऐसे प्रश्न भी वहां पर पूछ लिए जाते हैं। नाम पता है बिजोलिया का पठार है, अब लेकिन ये अरावली का भाग है कि विंध्याचल का भाग है, ये आपको वहां पर आना चाहिए, ठीक है। क्या निकलता है यहाँ से, यहाँ से मतलब बिजोलिया से क्या निकलता है, इसकी प्रकृति कैसी है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे। और एक रामपुरा आगूचा क्या है, रामपुरा आगूचा जैसे आपको मैंने आप बताया था माइंस है वहां पर, सीसा जस्ता यहाँ इसकी माइंस है, तो ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे गए। बेसिकली डिस्ट्रिक्ट देखो पूरा का पूरा कवर करने की कोशिश की गई है। हमारे भीलवाड़ा में पर्यटन इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन खनिज और आपके जो संसाधन है वो बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, तो अधिकतर उन सब चीज़ों को कवर करने की कोशिश यहाँ पर उन्होंने करी है मेरे से। चूहों की देवी का नाम सुना है क्या? चूहों की देवी का नाम सुना है आपने? करणी माता का जो मंदिर है, ठीक है, वहां पर चूहों की देवी के नाम से फेमस है करणी माता, ठीक है, तो वो क्या है और कहाँ है, ठीक है, ये यहाँ पर प्रश्न आ गया। तन्नोट माता का नाम सुना है क्या कभी? कहाँ है, क्यों प्रसिद्ध है, कौन पूजा करते हैं? बीएसएफ के जवान पूजा करते हैं, जैसलमेर में है वो जो पूरी कहानी है कि युद्ध हुआ था पाकिस्तान वाला, और वो सारी आप वहां पर सुना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितना पूछा जाए उतना ही बताना है। चूहों की देवी का नाम सुना है क्या? यस सर सुना है। कहाँ है? तो आप वो बताएं जगह कहाँ पर है, करणी माता का मंदिर है। तन्नोट माता का नाम सुना है क्या कभी? बिल्कुल सर सुना है। कहाँ है ये बताएं आप, जैसलमेर में है। क्यों प्रसिद्ध है? आपको पता है क्यों प्रसिद्ध है, युद्ध की वजह से प्रसिद्ध है। और कौन पूजा करते हैं? पुजारी बीएसएफ के कर्मचारी, बीएसएफ के जवान होते हैं।
भीलवाड़ा की समस्या सबसे बड़ी क्या है, भीलवाड़ा की सबसे बड़ी समस्या क्या है और पानी की व्यवस्था कैसे होती है? मैंने बताया सर भीलवाड़ा की सबसे बड़ी समस्या क्या है, वहाँ पर पानी की समस्या है, क्योंकि हमारे यहाँ पर पानी की बहुत बड़ी किल्लत हुआ करती थी। इसके लिए बीसलपुर से ट्रेन, बीसलपुर से आपका पानी आता था आ, आ, नसीराबाद, और नसीराबाद से ट्रेन चलती थी हमारे यहाँ पर भीलवाड़ा पानी की सप्लाई करती थी। तो भीलवाड़ा में पानी कहाँ कहाँ से आता था, तो एक तो ककरोलिया घाटी से आता था, एक मेजा डैम से आता था और एक आपका बनास से पानी आता था, ठीक है। अब आपको बिसलपुर डैम से पानी आता था। अब हाल ही में चंबल का पानी जब आने लगा है तो ये व्यवस्था खत्म हो गई है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब भीलवाड़ा की सबसे बड़ी समस्या क्या अगर आपसे पूछ ले तो भीलवाड़ा की सबसे बड़ी समस्या क्या है बताओ, कोई है बताने वाला? चलो मैं ही बता देता हूँ। भीलवाड़ा की अब सबसे बड़ी समस्या है यहाँ का वस्त्र उद्योग, ठीक है। यहाँ के वस्त्र उद्योग में अब दिक्कतें बहुत बढ़ती जा रही है। उसका कारण है एक तो ये कोविड नाइन्टीन तो चलो है ही सही, ये तो सब सब चीज़ों का कारण है। दूसरा कारण यहाँ पर पानी की कमी है, डार्क जोन बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। तीसरा कारण हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि टैक्सेज की वजह से, ठीक है। और चौथा और इम्पोर्टेंट कारण ये है कि उद्यमिता जो है हमारे यहाँ पर अब इतनी नहीं रही है, ठीक है, यहाँ पर इतनी ज़्यादा दिक्कतें आने लग गई है। अब आपसे पूछ ले कि भीलवाड़ा के आगे आने वाले फ्यूचर में कौन-कौन से उद्योग पनप सकते हैं, तो आप, आप टाइल्स वाला उद्योग बोल सकते हो। जो टाइल्स लगती है ना मोरवी की, जो गुजरात से टाइल्स आती है, क्या होता है कि हमारे यहाँ रॉ, रॉ मटेरियल सबसे ज़्यादा है उसका, यहाँ से रॉ मटेरियल जाता है मोरवी और मोरवी से वापस हम लोग वापस यहाँ पर ला लाते हैं। तो आप ये बता सकते हो कि अगर गैस पाइपलाइन यहाँ पर डल जाए तो भीलवाड़ा में सबसे ज़्यादा ग्रो कौन सा उद्योग करेगा? आप ये जो टाइल्स वाला उद्योग है, सैनिटरी वाला उद्योग, ये सबसे ज़्यादा ग्रोथ करने की संभावना है। तो ये आपको आना चाहिए। पानी की व्यवस्था अब कैसे होती है? पानी की व्यवस्था अब चंबल की पाइपलाइन आ गई है, सब जगह डल गई है, तो उससे पानी की व्यवस्था आपके होती है। आपके यहाँ कीर्ति स्तंभ है, हमारे यहाँ तो नहीं है लेकिन चित्तौड़ में है, ठीक है। तो चित्तौड़ भी आसपास के डिस्ट्रिक्ट आपको आने चाहिए। विजय स्तंभ कहाँ है? वो भी वहीं पर ही है। ये दोनों एक ही हैं, ये किसने बनाए, ठीक है, ये सारे प्रश्न वहाँ पर आ गए आपके, एक साथ पूछ लिया आपके चित्तौड़ से। तो आसपास के डिस्ट्रिक्ट के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको होनी चाहिए, क्योंकि भीलवाड़ा के पास सबसे इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है चित्तौड़गढ़, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चित्तौड़ का किला और महाराणा प्रताप से लेकर सारी चीज़ें वहाँ पर इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए। गागरोन का किला कौन से जिले में आता है? अब जैसे किले की बात चल रही थी तो एक क्वेश्चन ये भी पूछ लिया कि गागरोन का किला कौन से जिले में आता है, तो आप सिंपल सा बोल सकते हैं कि सर झालावाड़ में आता है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में क्या क्या सम्मिलित है? उस समय वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आपके राजस्थान के छह किले सम्मिलित हुए थे, ठीक है। तो इसलिए वहां से उन्होंने करंट अफेयर से ये प्रश्न पूछा गया था। और राजस्थान में किलों के अलावा दो और कौन सी जगह हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट में सम्मिलित है, तो ये सब आपके करंट अफेयर्स का और आपके ज्योग्राफी का, आर्ट एंड कल्चर का, इनका पार्ट रहता है अधिकतर, ठीक है। आगे एसडीएम बना दिया जाए तो सबसे पहले आप क्या करोगे? बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि एसडीएम अगर आपको बना दिया जाए तो सबसे पहले आप क्या काम करोगे? क्या काम करोगे भाई एसडीएम बना दिया जाए? एसडीएम बना दिया जाए, सबसे पहले आप जहाँ पर, जहाँ के भी एसडीएम बने वहाँ जाएँगे और वहाँ पर जितने भी अधिकारी हैं उनकी एक मीटिंग लेंगे कि आखिरकार वो जो आपका डिवीज़न है उसकी आखिरकार समस्याएँ क्या है, वहाँ का वर्क कल्चर क्या है, अभी तक कैसे काम होता था वहाँ पर और आगे कैसे हम काम कर सकते हैं। तो एक टीम के रूप में अगर हमको काम करना है तो आपको वहाँ पर जाते ही एक टीम लीडर की तरह, टीम लीडर की तरह आपको वहाँ पर काम करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले मीटिंग लेनी पड़ेगी। आप वहाँ के अगर बॉस कहलाएँगे तो गलत हो जाएगा। आप वहाँ पर टीम लीडर के रूप में जाएँ। एसडीएम बना दिया जाए तो आप क्या करेंगे, सर मैं सबसे पहले एक मीटिंग लेना चाहूँगा सारे अफसर जितने भी हैं वहाँ पर मेरे सबॉर्डिनेट्स की, और वहाँ की जो जो समस्याएँ हैं, वहाँ के जो जो मूलभूत प्रश्न हैं, वहाँ की जो जो अच्छाइयाँ हैं, वो मैं जानकारी जुटाकर और फिर उसके बाद उसके ऊपर काम करना चाहूँगा। बेसिकली आपको स्वॉट एनालिसिस करना है, स्ट्रेंथ क्या है वहाँ की, वीकनेस क्या है वहाँ की, अपॉर्चुनिटी क्या है और थ्रेट्स क्या है वहाँ के, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी वहाँ पर होनी चाहिए। राजस्थान में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? राजस्थान में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? 200 सीटें हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ये तो सिंपल सिंपल से प्रश्न है। बजट क्या होता है? बजट के बारे में पूछ लिया कि बजट क्या होता है, कौन सा अनुच्छेद होता है, बजट कौन पेश करता है, वित्त मंत्री कौन, वित्त मंत्री है, तो वित्त मंत्री कौन है राजस्थान के, तो उस समय वसुंधरा राजे जी के पास ही वित्त मंत्रालय था, तो वित्त मंत्री कौन है, वसुंधरा राजे थी। राजस्थान का बजट कब पेश होता है? राजस्थान का बजट जब केंद्र सरकार का बजट पेश हो जाता है उसके बाद राजस्थान का बजट पेश होता है। तो एक फिक्स तारीख नहीं है इसकी, राजस्थान का बजट कब पेश होगा इसकी, ठीक है। तो आपको ये सारी जानकारी बजट से इतने सारे उन्होंने प्रश्न दाग दिए आपके ऊपर। आगे आगे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा उन्होंने, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना क्या है? मुख्यमंत्री जो निःशुल्क दवा योजना 2011 से शायद ये लागू है, ये क्या है, ये सही है या गलत है, इसे चलते रहने देना चाहिए या बंद कर देना चाहिए? एक साथ इतने प्रश्न कर दिए उन्होंने। मैंने बताया कि सर मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के बारे में वो सारी जानकारी जो है कि ऐसे ऐसे निःशुल्क दवाइयाँ दी जाती है और ये, ये सही है या गलत है। मैंने बोला सर बिल्कुल सही है। अब आप जब सही बोलते हो या गलत बोलते हो तो दोनों, दोनों बार में आपके पक्ष मजबूत होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप सही बोल रहे हो तो आपका पक्ष ऐसा मजबूत नहीं हो, गलत है तो गलत का भी पक्ष आपका मजबूत होना चाहिए अगर आप किसी को बोलते हो गलत है। आ, कोई भी योजना जब सरकार बनाती है तो गलत नहीं बनाती है। कोई भी योजना जब सरकार बनाएगी तो अच्छे के लिए बनाएगी। जैसे आपका अन्नपूर्णा भंडार योजना थी जिसको अब इंदिरा रसोई योजना शायद कर रही है गवर्नमेंट, तो ये सारी योजनाएँ जो अच्छाई के लिए बनाई जाती है, तो आप गलत नहीं बोल सकते इन सबको कि ये गलत है। या अब आपसे पूछ ले कि मनरेगा सही है या गलत है, तो आपको सही बोलना पड़ेगा क्योंकि उससे फायदा हुआ है लोगों को। तो कोई भी योजना जब बनेगी तो उसको सही ही साबित करना आपके लिए भी अच्छा है क्योंकि तभी वह चल रही है। बाकी अगर गलत होती तो वो बंद कर दी जाती, सिंपल सी बात है।
तो सही है, उसके बारे में आपको तर्क देना पड़, देना चाहिए, इसे चलते रहना देना चाहिए या बंद कर देना चाहिए, इसके बारे में भी आपको जवाब देना चाहिए कि इससे गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा है या भारत की जनता या राजस्थान की जनता को क्या फ़ायदा हो रहा है, इसके बारे में आपको विचार करना चाहिए। फिर मैंने इसमें बताया था कि सर इसमें क्या होता है कि जेनरिक दवाएँ दी जाती है, तो वो बताए, उन्होंने पूछा कि जेनरिक दवाएं और ब्रांडेड दवाइयों में क्या अंतर है। मैंने बोला सर साल्ट में कोई अंतर नहीं आता है, जो सॉल्ट उसका रहता है वही इसका रहता है, बट अंतर क्या है, वो ब्रांडेड है तो उसके बारे में एडवर्टीजमेंट होता है, उसका पैसा इसमें जोड़ दिया जाता है। तो क्वालिटी में क्या फ़र्क पड़ता है? क्या बिल्कुल नहीं पड़ता है। जेनरिक दवाएँ और ब्रांडेड दवाएँ दोनों एक ही होती है, उनकी क्वालिटी में कोई अंतर नहीं आता, केवल ब्रांडेड है इसलिए उसमें ब्रांड का पैसा जुड़ गया है, बाकी जेनरिक दवाई और ब्रांडेड दवाई एक जैसी होती है। तो उन्होंने बहुत ही अच्छा मेरे को बोला, बहुत अच्छा बेटा। चंबल का पानी कब तक आएगा आपके शहर में? अब तो खैर आ गया है, उस समय तक ऐसा था कि 2018 तक आपके यहाँ पर चंबल का पानी आ जाएगा, करंट अफेयर्स का ही था उस दिन, अखबार में ही आया था सुबह शायद कि चंबल का पानी 2018 तक भीलवाड़ा को मिलने लग जाएगा। तो चंबल का पानी कब तक आएगा आपके शहर में? और मीरा मंदिर कहाँ है? ये मेरा लास्ट प्रश्न था और बहुत इंटरेस्टिंग प्रश्न था। मीरा मंदिर कहाँ है? मैंने बनाया सर, मैंने बोला सर कि मेड़ता सिटी नागौर में। अच्छा मेड़ता में, कल तो मैंने रूपनगढ़ में देखा था यार, ऐसा ऐसा करके उन्होंने मेरे को बोला। तो मैं बोला सर बिल्कुल हो सकता है आपने रूपनगढ़ में देखा हो, लेकिन शायद जहाँ तक आप जिस मंदिर की बात कर रहे हो और जो फेमस मंदिर है वो मेड़ता सिटी नागौर में ही है। तो उन्होंने बोला वेरी गुड, बहुत ही अच्छा आपका इंटरव्यू बहुत ही अच्छा लगा हमारे हमारे को, और ये सारी जानकारी मैंने वहाँ पर दी इंटरव्यू में। और करीब 22 मिनट तक इंटरव्यू चला। देखो सबसे बड़ी बात, दो चीज़ें मैं कहना चाहूँगा। एक तो कॉन्फिडेंस नहीं खोना है, क्वेश्चन हो सकता है कि आपको आए, क्वेश्चन हो सकता है कि आपको नहीं आए, लेकिन कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं आपको खोना है। कॉन्फिडेंस अगर खो दिया आपने तो आप वहाँ पर नर्वस हो गए, और नर्वस हो गए तो आप समझ लो आपका इंटरव्यू बिगड़ जाएगा। दूसरी चीज़, आपके चेहरे के एक्सप्रेशन ऐसे रहने चाहिए, जो आपका भाव होगा उसमें एक, एक सामान्यतः जो नागरिक हैं अपन, उसमें कैसा भाव होना चाहिए आपका, आपका भाव एकदम शांत भाव होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई क्वेश्चन पूछ लिया और आप एकदम उग्र हो गए या एकदम ढीले पड़ गए कि यार मेरे को तो आता ही नहीं है। और चेहरे पे एक मंद मुस्कान आपके हमेशा होनी चाहिए, भले ही क्वेश्चन आए या नहीं आए। क्यों? क्योंकि आपकी पॉजिटिविटी उससे दिखती है कि यार अगर मान लीजिए इसको कोई जॉब दे दी जाए, अगर इसको एसडीएम बना दिया जाए और ऐसे अगर ऐसी समस्या हो जाए कि सामने इसको मारने पीटने वाले भी आ रहे हैं, तो भी इसके चेहरे के हाव भाव देखकर यह व्यक्ति उनसे बच पाएगा। तो ऐसे आपके हाव भाव बिल्कुल होने चाहिए, ठीक है। तो ये थी मेरे इंटरव्यू की 2013 की पूरी स्क्रिप्ट। जानकारी देने के लिए और जानकारी लेने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो शेयर कर दो, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और भी कोई जानकारी चाहिए तो मेरे WhatsApp नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।